हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? तो दोस्तों आप लोग का फिर से एक बार स्वागत करता हूं इस वीडियो में। और दोस्तों यहां पे हम बात करने वाले हैं ssc gd की जो भी फिजिकल का एग्ज़ाम हो रहा है मुजफ्फरपुर में, जिसका भी सेंटर पड़ा है, उसके बारे में दोस्तों कंप्लीट वीडियो होने वाली है। कहाँ रहना है, कहाँ जाना है, कितने बजे जाना है और कब मॉर्निंग में वहाँ पे रिपोर्टिंग करनी है, उसके अंदर क्या फिजिकल में होता है, क्या सब हुआ, टोटल चीज़ मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये वीडियो देखनी है तो कंप्लीट देखें। और इसके दोस्तों एक बात और बताना चाहूँगा कि यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर के अंदर बहुत सारे वीडियो और फ़ोटो लेने पॉसिबल नहीं हो पाए हैं, तो मैंने जितना हो सका मैंने उतना ही फ़ोटो लिया है, वीडियो लिए हैं। और दोस्तों उससे ज़्यादा आपको मेरी बातों को गौर से सुनना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि मैं पूरी बात बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखना और नए हो इस चैनल पे तो सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि दोस्तों आपको इस तरह की वीडियो और मिलती रहेगी। तो यहाँ पे मैं सेंटर पे पहुँचने के लिए उससे एक दिन पहले मैं रात को नौ बजे पहुँचता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप जाने के लिए सिंपली आपको मुजफ्फरपुर आ जाना है। मुजफ्फरपुर में आप या तो जीरो माइल के पास उतर जाएंगे, नहीं तो मुजफ्फरपुर सीतामढ़ी की ओर जो रूट जाती है उस रूट में आना है। वहाँ पे आपको जो भी है साधन की बिल्कुल भी कमी नहीं होने वाली है। यहाँ पे मैं नौ बजे साढ़े नौ बजे रात तक आया था। हमेशा यहाँ पे ऑटो मिलती है, आपको कुछ भी बुक करके नहीं जाना पड़ेगा, आप सिंपली उस ऑटो में बैठ के आ सकते हैं। वहाँ से ज़्यादा दूर है नहीं, मुश्किल से यहाँ से मुजफ्फरपुर के इस जीरो माइल से ये चार से पाँच किलोमीटर की दूरी पे है। तो दोस्तों ज़्यादा आपको प्रॉब्लम होगी नहीं। वहाँ पे पहुँचने के बाद दोस्तों अब रहने की प्रॉब्लम हो रही थी कि कहाँ रहना है, तो वहाँ से थोड़ा सा ही अगर आप पैदल भी सौ डेढ़ सौ मीटर चलते हैं, उतना होगा भी नहीं, मुश्किल से तीस से चालीस कदम चलते हैं तो आपको रहने के लिए गेस्ट हाउस मिल जाते हैं और वहाँ पे आप जाके रह सकते हैं। वहाँ पे एक बेड की कीमत जो है वो आपको सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये ही पड़ते हैं रुकने के लिए। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा महंगा भी नहीं, बिल्कुल स्टूडेंटों के लिए ही है, वहाँ पे आप जा सकते हैं। उसके सामने बहुत सारे होटल, ढाबा, जहाँ पे आप खाना चाहें वहाँ पे खाना खा के स्टे कर सकते हैं। और सुबह सुबह चार बजे हम लोग वहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर पे पहुँच जाते हैं वापस से। सभी के सभी स्टूडेंट आपको उस टाइम में निकलते हैं, तो आपको भी उसी टाइम में जाना है। वहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आप लोगों का जो भी फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड निकाला गया है वो लेना है और एक आईडी प्रूफ होना ही होना चाहिए, Aadhaar card, PAN card, voter ID, driving licence, कुछ भी एक होना चाहिए जिस पे आपका फ़ोटो क्लियरली दिखा हो और आपका नेम नेम में कोई भी अंतर नहीं हो। तो दोस्तों ये वाला आईडी आप लेके जाएंगे तो वहाँ पे बैच वाइज लगभग सत्तर अस्सी बच्चों का एक बैच बनाया जाता है और वहाँ पे बिठाते हैं और आपको अंदर लेते हैं और बिठाते हैं। जब आपका ये बैच कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ से आपको अपने ट्रैक पे मतलब ले जाया जाता है, जहाँ पे आपको दौड़ना है, जहाँ पे उसका फिजिकल का मेजरमेंट होगा वहाँ पे ले जाया जाता है। मैं दोस्तों यहाँ पे पहुँचने के बाद आप लोगों को फिर से बैठने के लिए बोला जाता है, आप लोगों को फिर से वेट करना है और उसके बाद आप लोग को भी चार पाँच पेज का फॉर्म होता है, आपको एक एक जगह उसमें नेम, रोल नंबर और सिग्नेचर खोज खोज के बता दिया जाएगा कैसे भरना है, आपको कम्प्लीटली उसे फिलअप करना है। उसके बाद आपको वहाँ पे फ़ोटो अपना जो भी है वो दो ठो फ़ोटो आपको उस पर लगेंगे, एक तो यहीं पे ले लिया जाएगा, इसी फॉर्म पे आपको लगाना होगा, और एक फ़ोटो जैसे आपने एसएससी का एग्ज़ाम दिया था तो उसमें एक अटेंडेंस कॉपी के साथ एक छोटा सा कॉपी मिलता है जिस पे आपका पहले से फ़ोटो रहता है, उसके पीछे आपको आ, कुछ लाइनें लिखनी होती हैं हिंदी या इंग्लिश में, और वहाँ पे आपको अपना फ़ोटो भी पेस्ट करना होता है। सेम टू सेम वैसा ही एक पेपर यहाँ पे मिलेगा, आपको उसी तरह से फिलअप करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों जो रनिंग होने वाली है या फिर जो बैच बनाया जा रहा है वो बैच मतलब जो लिए ले रहे हैं कैंडिडेट को उसके आ, उनके पास जो वो कॉपी है जो मैंने बताया जैसे कि एसएससी एग्ज़ाम में दिया गया था वो कॉपी, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बिठाया जा रहा है, जिसका कॉपी वो खुद खुद ही नाम मतलब अनाउंस करते हैं और जिसका नाम पहले आता है उसको पहले बैच में लिया जाता है। यहाँ पे पहले बैच में सौ कैंडिडेट थे और दूसरे बैच में 110 कैंडिडेट थे। यहाँ पे लगभग सौ सौ के बैच बनाए जाते हैं। तो दोस्तों आप लोग भी उस तरह से सौ के बैच में दौड़ने की प्रैक्टिस कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की है तो जाना बेकार है दोस्तों, पाँच किलोमीटर ऐसे दौड़ना बिना प्रैक्टिस के पॉसिबल नहीं होता है। तो दोस्तों उससे पहले जब आप फॉर्म फिलअप करते हैं उसके बाद आपका हाइट मेजरमेंट किया जाता है, जिस सब का हाइट कंप्लीट है उस सबको एक साइड कर दिया जाता है, उस सबको उस सबको फिजिकल के लिए तैयार किया जाता है। और दोस्तों बाकी जिसका हाइट नहीं है, जिसका हाइट बहुत ज़्यादा छोटा है उसको वहीं पे निकाल दिया जाता है, या फिर जिसका अप्रॉक्सीमेट कंप्लीट होने मतलब उतना है उसको एक रखा जाता है, उस सबको दौड़ने का मौका दिया जाता है। उसके बाद एक्यूरेट मेजरमेंट होगा बाद में। तो दोस्तों ये सब होने के बाद आपको यहाँ पे दौड़ाना शुरू करते हैं। और यहाँ पे पहला बैच जो दौ, दौड़ा था, ये दौड़ा था आपको छः बज के शायद पंद्रह बीस मिनट हो रहे थे, छः सवा छः बजे के करीब यहाँ पे शुरू किया था पहला बैच। और दोस्तों सेकंड बैच की बात करें तो यहाँ पे वो साढ़े सात बजे के करीब शुरू किया था, जो कि होते होते आठ सवा आठ बज जाते हैं उसमें, तो काफ़ी धूप हो जाती है तब तक। तो दोस्तों जित अगर आप लोग ऐसा उम्मीद करें कि अगर आप लोग का पहले नाम आ जाता है उस अटेंडेंस सीट में, तो दोस्तों आप लोग की रनिंग यहाँ पे पहले हो जाएगी। ट्रैक की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे रोड जैसे बना होता है, पिचिंग वाला रोड वैसा है, और उसमें कहीं कहीं पे मतलब वो गिट्टी जो है वो उखड़े हुए हैं, तो बिना जूते के दौड़ना यहाँ पे दोस्तों हमारे लिए ही प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसीलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि यहाँ पे आप लोग जूता पहन के ही आएँ। और यहाँ पे एक सर्किल बनाया गया है, वो सर्किल 2500 मीटर का है, मतलब कि ढाई किलोमीटर का है और उसके दो राउंड लगाने होते हैं आप लोगों को। उसमें से जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई कर जाते हैं रनिंग, उसे एक साइड बिठाया जाता है और जो कैंडिडेट क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं रनिंग को, उसे दूसरे साइड बिठा लिया जाता है। अगर कोई कैंडिडेट रनिंग करने के बीच में ही अगर गिर जाता है, कहीं पे एक्सीडेंट हो जाता है उसका, कहीं पे चोट लगती है, तो आपके पीछे पीछे एंबुलेंस चलते रहता है, उसमें आपको उठा के लाया जाएगा और दोस्तों वहाँ पे बिठा दिया जाएगा। थोड़ा सा छोटी मोटी ट्रीटमेंट है तो आपको वहाँ पे मिल जाएगी।
के बाद दोस्तों फिजिकल मेजरमेंट की बात करें तो जो कैंडिडेट फेल कर गए हैं या फिर जो कैंडिडेट पास किए हैं, यहाँ पे सभी का फिजिकल जो है मेजरमेंट होता है। मतलब कि हाइट की मेजरमेंट होती है, वेट की की जाती है और चेस्ट जो है वो भी मेजर किया जाता है। दोस्तों चेस्ट जो है यहाँ पे थोड़ा नीचे से मेजर किया जा रहा था, तो दोस्तों आप लोग उस तरह से अपना तैयार होके आएँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सबका मेजरमेंट किया गया था।
और एक इम्पोर्टेंट बात दोस्तों, जब आप रनिंग करते हैं और जब आप सेकेंड राउंड लगाना शुरू करते हैं तब आपको एक टोकन दिया जाता है, उसे आपको संभाल के रखना होता है। रनिंग जब आप फिनिश करते हैं तो वो टोकन आपको दिखाना पड़ेगा। अगर वो टोकन आपके पास नहीं होगा तो आप रनिंग में क्वालिफाई नहीं माने जाएंगे।
और नाश्ते की व्यवस्था वहाँ पे की जाती है, खाना की व्यवस्था है, पानी की है, जो कि आपको अपने पैसे से ख़रीद के लेनी पड़ेगी और खानी पर खानी है तो खा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों उन लोगों को शाम के शाम तक रोका रोका जाता है और बाकी कैंडिडेट को बारह एक बजते बजते छोड़ दिया जाता है। और जो कैंडिडेट पास किए हैं उसे लगभग शाम तक वहाँ पे रुकना होता है, क्योंकि उनका फिजिकल मेजरमेंट होता है। उसके बाद दोस्तों वहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट भी चेक किए जाते हैं और उस सब के बाद बहुत सारे प्रोसेस करते हैं और उसके बाद आपको शाम में फ्री किया जाता है। तो दोस्तों ये रही कंप्लीट वीडियो की जानकारी। तो दोस्तों आप लोग को ये कैसी वीडियो लगी? अगर आप लोग के मन में कोई और सी क्वेश्चन बची रह गई जिसका आंसर मैंने इस क्वेश्चन में इस वीडियो में नहीं दिया है, तो दोस्तों आप उसे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। मैं यहाँ पे सभी के कमेंट का उत्तर देना चाहूँगा दोस्तों। तो आप लोग को अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो यहाँ पे पूछ सकते हैं। मुजफ्फरपुर में अगर आपका भी एग्ज़ाम है तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में कही गई एक एक बात आपके लिए दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों जाओ एग्ज़ाम दो, आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, बहुत बहुत शुभकामनाएं।